Hi everyone, welcome to my channel. Guys, आज मैं आप लोगों के साथ taekook fan fiction Dad's Obsession के पार्ट 12 एक्सप्लेन करने वाली हूँ। So let's get started. Jungkook bathroom के अंदर आ जाता है। Jungkook देखता है ते बटन के साथ स्ट्रगल कर रहा है। लंबे समय तक हाथ बंधे होने के कारण और ड्रग्स के कारण तेयांग का हाथ ठीक से काम नहीं कर रहा था। Jungkook एक डीप ब्रीथ लेकर ते के पास आकर कहता है, कैन आई? ते Jungkook को देखकर मुस्कुराते हुए कहता है, ओके। Jungkook के फेस पर ऑलरेडी पसीना आकर जमा हो गया था, उसके लिए बहुत ज़्यादा टफ है। Jungkook कोशिश करता है कि जितना हो सके वो तेयांग के उस पार्ट के तरफ ना देखे। उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। Jungkook अपने ही सलाइवा निगलते हुए आखिरकार बटन क्लोज कर सीधा हो जाता है। ते थैंक्स कहकर उसे गले लगा लेता है। Jungkook उसे अपने गोद में उठा लेता है तो ते उसे नीचे रखने के लिए कहता है। Jungkook कहता है, तेई तेई जिद मत करो, तुम बहुत ज़्यादा कमज़ोर दिखाई दे रहे हो, मैं नहीं चाहता तुम्हें फिर से चोट लग जाए। ते अब हिलना बंद कर शांत हो जाता है और दोनों हाथ Jungkook के गर्दन पर लपेट लेता है। Jungkook उसे बेडरूम लाकर ध्यान से बेड पर रखता है। Jungkook फ़ोन हाथ में लेकर तेई से पूछता है, एंजल तुम क्या खाना चाहते हो? तेयांग कहता है, नहीं मेरा मन नहीं है। Jungkook कहता है, मन नहीं से तुम्हारा क्या मतलब है? क्या तुम हमेशा के लिए कमज़ोर और बीमार रहना चाहते हो? ते Jungkook के लाउड वॉइस से डर जाता है। तेयांग का डरा हुआ फेस देखकर Jungkook खुद को शांत कर सॉफ्ट टोन में कहता है, बेबी you know ना तुम्हारी एक्सीडेंट हुई है, तुम्हें मेडिसिन भी खाना है और बिना खाए तुम मेडिसिन नहीं खा सकते, तो बताओ तुम क्या खाना चाहते हो? ते कहता है, जो भी मेरा हबी मेरे लिए बनाएगा मैं वो खा लूँगा। Jungkook कहता है, ठीक है तुम बेड पर आराम से बैठ जाओ, मैं तुम्हारे लिए खाना कमरे में लेकर आऊँगा। ते कहता है, कुकी मैं भी तुम्हारे साथ नीचे जाना चाहता हूँ, कमरे में अकेला मैं क्या करूँगा? Jungkook उसे अपना फ़ोन देकर कहता है, तुम इससे खेलो, तब तक तुम्हारे लिए जिंजर सूप बनाकर लेकर आता हूँ। Jungkook ते को कमरे में छोड़कर कुक करने किचन में आ जाता है। मेड Jungkook को देखकर सर झुकाकर लाइन में खड़ी हो जाती है। मेंशन की हेड कुक कहता है, किंग क्या आपको कुछ स्पेशल चाहिए खाने में? मुझे बताइए, मैं अभी खाना पका देता हूँ। Jungkook कहता है, नो नीड, मुझे अभी किचन में कोई नहीं चाहिए, मैं खुद कुक करूँगा, तुम लोग किचन छोड़कर अभी के लिए जा सकते हो। सब शॉक फेस के साथ Jungkook के तरफ देखने लगता है। सभी मेड किचन से बाहर चली गई। एक घंटे के बाद Jungkook फूड के साथ कमरे में आता है। ते बेड पर लेटकर फ़ोन पर बहुत ही ध्यान से कुछ देख रहा था। डोर ओपन होने की साउंड सुनकर ते फ़ोन बेड पर रख देता है। Jungkook फूड टेबल पर रखकर खुद बेड पर आकर बैठ जाता है और तेयांग का हाथ पकड़कर उसे अपने लैप पर बिठा लेता है।
ते शर्म से लाल हो जाता है। Jungkook तेंग के फेस के तरफ देख कंफ्यूजिंगली पूछता है, बेबी बॉय क्या तुम ठीक हो? ते हम्म कहता है। Jungkook कहता है, ओके अब मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिलाऊंगा, खाने के बाद तुम सो जाना, ओके? ते शर्माते हुए पूछता है, तुम नहीं सोओगे? Jungkook कहता है, नहीं मुझे कुछ काम है, मैं बाद में आकर सोऊंगा, तुम मेरे लिए इंतज़ार मत करना, ओके? ते खाना चबाते हुए फिर से पूछता है, कुकी हमारी शादी के कितने दिन हुआ है? Jungkook कहता है, टू मंथ। ते कहता है, तो क्या हम हनीमून पर गए थे? तेयांग के मुंह से हनीमून वर्ड सुनकर Jungkook ब्लश करने लगता है और उसका हार्ट बीट भी अब इंक्रीज हो जाता है। Jungkook कहता है, अभी तक नहीं। तेयांग कहता है, क्यों, हम हनीमून पर क्यों नहीं गए? Jungkook कहता है, क्योंकि स्कूल में तुम्हारी एग्ज़ाम चल रही थी इसलिए हमने हनीमून जाना कैंसिल कर दिया। ते कहता है, ओ कुकी हमारी लव मैरिज हुई थी या फिर अरेंज, और पहले किसने प्रपोज किया था? Jungkook मन ही मन कहता है, अभी तक शादी करने का मौका ही नहीं मिला और हम हनीमून पर डिस्कशन कर रहे हैं। Jungkook कहता है, ऑफ कोर्स लव, मैंने तुम्हें प्रपोज किया था। एंजल अब नो मोर क्वेश्चन, खाते टाइम बात करना सही नहीं है। तेयांग कहता है, ओके लेकिन last question please Kookie. Jungkook उसका बेबी वाला इनोसेंट सा चेहरा देखकर मना नहीं कर पाया। Jungkook कहता है, ओके पूछो क्या पूछना है। ते पूछने से पहले शर्म से लाल हो गया था। ते दूसरे तरफ देखते हुए पूछता है, कुकी क्या हमने वो किया है? Jungkook कहता है, वो से तुम्हारा क्या मतलब है बेबी? ते कहता है, हम कपल है तो क्या हम दोनों ने वो नहीं किया अभी तक? Jungkook ते को शर्माते हुए देखकर स्मार्क करके कहता है, हाँ किया, और तुम बेड पर मेरे नीचे और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हो। ते और लाल हो जाता है और आप ते अपने ही दिल की धड़कन को सुन पा रहा था। उसका दिल उसके सीने के अंदर जंप करने लगा था। Jungkook जो अपने नसों का खिंचाव महसूस कर इस टॉपिक को यहीं पर एंड करना चाहता था, इसलिए Jungkook कहता है, तेई तेई। तभी तेई बीच में Jungkook के बात को काट करते हुए कहता है, हमने कितने बार किया? Jungkook अब इसे और टॉलरेट नहीं कर पा रहा था। Jungkook कहता है, बेबी मुझे अभी याद आया, मुझे अभी मेरी बिजनेस पार्टनर को कॉल कर एक ज़रूरी बात बताना है, तुम सूप फिनिश करो, तब तक मैं बात करके आता हूँ, ओके? ते के कुछ कहने से पहले Jungkook उसे बेड पर बैठाकर जल्दी से कमरे से बाहर चला जाता है। Jungkook कमरे से बाहर आकर हेवी ब्रीथ ब्रीथ कर खुद को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। उसे तो अभी मन कर रहा था कि अभी वो अपने एंजल को एक ही बार में पूरी तरह से खा जाए, क्योंकि ते उसे अपने नॉटी सवालों से और इनोसेंट से उसे हर पल नीडी महसूस करा रहा था। डिनर के बाद ते कमरे में बैठकर Jungkook के लिए इंतज़ार करने लगता है। Jungkook ते के सामने खुद को कंट्रोल नहीं कर पाएगा, इस बात से डरकर वो ते के सोने तक स्टडी रूम में बैठकर काम करने लगता है। अब रात के दो बज गए थे। Jungkook स्टडी रूम से निकलकर बेडरूम आ जाता है। Jungkook अंदर आकर देखता है ते ऑलरेडी गहरी नींद में है। Jungkook ते के पास बेड पर लेटकर उसे घूरते हुए कहता है, मैं खुद को तुम्हारे लिए सबसे नीडेड पर्सन बनाऊंगा ताकि तुम मेरे अलावा किसी और के बारे में सोच ना सको। तेयांग के बॉडी स्मेल उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा था। Jungkook उसे अपने पास खींच लेता है और स्लोली अपना दोनों हाथ तेयांग के वेस्ट के अराउंड लपेट कर अपना चेहरा उसके गर्दन पर छुपाकर उसे स्मेल कर नोज वहां रब करने लगता है। Jungkook ऐसा करते हुए खुद को हार्ड होता हुआ महसूस कर रहा था, पर वो इस वक्त पॉजेस्ड महसूस कर रहा था। Jungkook ऐसा कंटिन्यूअसली कर रहा था, लेकिन ते कोई रेस्पॉन्स नहीं कर रहा था क्योंकि वो गहरी नींद में है मेडिसिन के वजह से। Jungkook ते को और कसकर हक कर लेता है। उसे अब अपने दिल में सुकून महसूस हो रहा था क्योंकि उसके एंजल अभी उसके पास है और उसके बाहों में है और सेफ है। Jungkook तेयांग के जूसी लिप्स पर किस करके कहता है, good night baby, sleep well. सुबह जब Jungkook नींद से जागता है उसे अपने चेस्ट कुछ ज़्यादा ही हेवी फील होता है। Jungkook ब्लैंकेट हटाकर देखा तो ते उसके ऊपर बेबी की तरह सोया हुआ था, वो भी उसके सीने में लगकर। Jungkook ते को देखकर खुद को कंट्रोल ही नहीं कर पाता। Jungkook अपना हाथ स्लोली तेयांग के शर्ट के अंदर स्लाइड कर उसे टच करना चालू कर दिया। ते को जब नींद में अपने शरीर में कुछ अजीब सी हलचल महसूस हुई, ते आंखें खोलकर अपने सामने देखा तो Jungkook उसे अपनी बड़ी सी आंखों से उसे घूरते हुए दिखाई दिया और Jungkook के हाथ उसने अपने कमर पर महसूस की तो ते तुरंत उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, क्या कर रहे हो कुक्की, छोड़ो मुझे, गुदगुदी हो रहा है। Jungkook के आंखों से इस साफ पता चल रहा था कि वो अभी अपने एंजल को छोड़ने की मूड में तो बिल्कुल भी नहीं था। Jungkook ते को बेड पर लिटा देता है, खुद उसके ऊपर आकर उसके चीक से चीक्स रब करते हुए तेयांग के गर्दन पर किस कर मॉर्निंग सेक्सी टोन में कहता है, नो, ये सब तुम्ही ने स्टार्ट किया है तो अब मैं इसको एक प्यारी सी एंडिंग दूंगा। ते कहता है, लेकिन मैंने क्या किया? ते कॉन्फ्यूज लुक के साथ अपने डीप ओशन आईज से Jungkook को घूरते हुए बहुत ही इनोसेंटली पूछा। Jungkook उसके बातों को पूरी तरह से इग्नोर कर उसके बॉडी के हर एक जगह किस कर वह लिप्स ब्रश करने लगता है। ते को अब पहले से भी ज़्यादा अजीब फील होना स्टार्ट हो गया था। तेयांग अब Jungkook को पीछे धक्का देकर कहता है, कुकी ऐसा मत करो, मुझे गर्मी लग रहा है, मैं शावर लेना चाहता हूँ, तो मुझे छोड़ो।
Jungkook कहता है, बेबी तुम्हें गर्मी इस वजह से नहीं लग रहा क्योंकि तुम्हें शावर की ज़रूरत है। तुम्हें गर्मी इसलिए लग रहा है क्योंकि अभी तुम्हारी बॉडी को मेरी ज़रूरत है, मेरी टच की ज़रूरत है। ते शर्म से लाल हो जाता है। ते कहता है, नहीं ऐसा नहीं है, छोड़ो मुझे, तुम मुझे अपने बॉडी से दबा रहे हो और तुम्हारा वो मेरी थाई पर टिकल कर रहा है, मुझे बहुत ही अजीब सा महसूस हो रहा है। Jungkook tae को हक कर लिप्स पर किस करने के लिए नीचे झुकने लगता है। तभी उसका फ़ोन बजने लगता है। पहले Jungkook इसे इग्नोर करना चाहता था पर कॉल है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था, तो Jungkook इरिटेट होकर कॉल पिक कर लेता है। इसी का फ़ायदा उठाकर tae खुद को Jungkook से फ्री कर bathroom में आ जाता है। Jungkook कॉल पर बात ख़त्म कर बेडरूम आकर थोड़ा लाउड वॉइस में कहता है, tae tae अभी बाहर आओ, तुम हर बार अपने इनोसेंस से मुझे हर्ट कर देते हो, अब इसका इलाज तुम करो। What are you doing baby, come fast, can you hear me और not? I am hungry and I want you, why don't you hear my word tae tae, क्या तुम मुझसे ज़रा भी प्यार नहीं करते हो? Jungkook जब फ्रस्ट्रेट होकर बोले जा रहा था तभी bathroom डोर ओपन होता है। tae को देखकर Jungkook अपने ही सलाइवा निगलने पर मजबूर हो जाता है। उसके आंखें वाइडन हो गई थी और चाह कर भी tae पर से नजरें हटा नहीं पा रहा था। tae इस वक्त सिर्फ ट्राउज़र पैंट ही पहना हुआ था, उसने ऊपर कुछ भी नहीं पहना था। पानी उसके हेयर से ड्रॉप होकर चेस्ट पर गिर रहे थे, जिसे tae बहुत ज़्यादा हॉट और सेक्सी लग रहा था। तेयांग के इस कातिलाना लुक Jungkook के सांसें रोकने के लिए काफ़ी था। tae टॉवल से हेयर ड्राई करते हुए स्लो स्टेप के साथ चलकर Jungkook के पास आकर खड़े हो जाते हैं। दोनों एक दूसरे के बहुत ज़्यादा नज़दीक खड़े थे, जिससे दोनों के बॉडी आपस में टच हो रही थी। जैसा कि tae ऊपर कुछ भी नहीं पहना था और Jungkook की शर्ट की बटन सामने से खुला हुआ था। इस वजह से जब तेयांग के नेकेड चेस्ट जब उसके चेस्ट से टच हुआ, उसे गर्मी लगने लगता है। Jungkook अपने निचले हिस्से को हार्ड होते हुए महसूस करता है। तेयांग बहुत ही इनोसेंटली पूछता है, कुकी तुम मुझे अजीब सी नज़रों से क्यों घूर रहे हो? tae अपना फिंगर Jungkook के फेस पर और फिर लिप्स पर घुमाने लगता है। अचानक Jungkook तेयांग का हाथ पकड़ लेता है और उसे वॉल के तरफ टर्न कर प्रेस कर देता है। Jungkook एक हाथ तेयांग के कमर पर लेकर जाता है और तेयांग के वेस्ट ग्राब कर टाइटली होल्ड कर लेता है। तेयांग के मुंह से आह निकल जाता है। तेयांग कहता है, आह it's hurting Kookie. Jungkook Taeyang के नेक के पीछे लिप्स ब्रश कर वह किस करके कहता है, why are you testing me like this? हाँ, एक कहकर Jungkook तेयांग के कमर और हार्डली होल्ड कर लेता है। तेयांग कहता है, आ इट्स हार्ड कुकी।
Jungkook तेयांग के ईयरलोब पर किस किया और उसके गर्म सांसें तेयांग के गर्दन पर लगातार हीट हो रही थी, जिसे तेयांग को अपने बॉडी में शिवर महसूस हो रहा था। तेयांग अनजाने में ही अपने लिप्स Jungkook के लिप्स पर स्मैश कर उसे सॉफ्टली किस करने लगता है। Jungkook किस को एंजॉय कर और भी ज़्यादा क्रेजी हो गया था। Jungkook tae को अपने आर्म्स में होल्ड करके ही किस कर रहा था। दोनों के बीच किस बहुत ही लंबे समय तक चलता है। पूरे 20 मिनट तक किस करने के बाद tae किस तोड़कर हेवी ब्रीथ करते हुए Jungkook के चेस्ट पर फिंगर से पोक करते हुए कहता है, तुम कुछ करते क्यों नहीं, तुम रुक क्यों गए अभी? Jungkook स्मार्क करके कहता है, व्हाट बेबी? tae शाइली कहता है, I want you hubby. Jungkook ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है। उसे कुछ सेकंड लगता है खुद को संभालने में। Jungkook कहता है, बेबी क्या तुम ठीक हो, तुम्हें फिर से बुखार तो नहीं आया है ना? ये कहकर Jungkook तेयांग के फोरहेड को टच करके चेक करने लगता है। ओके गाइस, इस पार्ट को मैं यही एंड करती हूँ। I hope कि आप लोग स्टोरी एंजॉय कर रहे हो। आज मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी इसलिए स्टोरी को लंबी नहीं कर पाई। I hope कि आप लोग समझ सकते हो। शॉपिंग पर गई थी तो बहुत ज़्यादा टाइम लग गया और स्टोरी राइटिंग करने का समय नहीं मिल पाया। आप लोग सैड ना हो इसलिए जितना हो पाया उतना ही मैंने आज अपलोड कर दिया। ठीक है, thank you guys, thank you for watching, good night, bye bye.